ओम सिरी गनीशाय नमदूस्तू एश्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 अक्टूबर गुरुवार के रासी फल के बारे में कि इह दिन मित्वन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा मिथों नाशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकावा धन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छी खबर मिलने के भी आज आपके लिए अने को योग बन रहे हैं उच्छ पदादिकारी और बुजोर्ग वर्ग की किर्पा द्रष्टी आपके उपर रहेगी सभी काम सरलता से संपन होते हुए आज आपको प्रातीत होंगे साथि साथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्तपूर्ण कार्रे बहतरिन तरीके से पूर्ण करेंगे जिस से आपको कافी रहत महसूस होगी किसी नजदी की रिस्तेदार का घर में आगमन और हास परियास में समय व्यतित होना घर के माहुल को काफी खुसनुमा बना कर रखेगा अपने परिवार में ववस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो वाके में काबिल तारीफ हैं इससे घर में अनुसासित माहुल रहेगा और बच्चवी अपनी पढ़ाई की और एकागरचित रह पाएंगे आज रोजमरा की जिंदिगी से कुछ हटकर नया करने की सोचें इससे आपकी मानसिक और साररिक ठकान दूर होगी और एक नए उरजा का प्रभाव अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से संबंदित महत्वपून निर्ने लेने के लिए आज के दिन आपके लिए बहुती उत्तम है दोस्तों आज का समय आपके लिए कुछ शकार अत्मक उपलब्दियां लेकर आ सकता है अपने महत्वपून कार को निवटाने में अपनी आज आप पूरी उरजा लगें आपके प्रियास अवस्से ही सफल होंगे धर्म कर्म के प्रती अस्ता रहेगी दिल की अपेक्षा दिमाग से आज आप निर्णे ले भावुकता में आकर आपके निर्णे गलत हो सकते हैं शेयर मारकेट और रिस्क सम्मंदित कारों में आपके लिए लाबदाएक परिस्तितियां आज उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है। दोस्तों परिवारिक इस्तितियां आज तनाव पूर्ण हो सकती हैं। परिवार में एक दूसरे के साथ ताल मेल का आभाव हो सकता है। अनावशक बातों को लेकर विवाद उत्पन होने की भी आज संभावना पाई जाती हैं। किसी तरह के मन में भ्रहम उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती है। साथ साथ बच्चों की किसी नकार अत्मक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भावना उत्पन हो सकती हैं। परंतु उनकी गलतियों को दोस्ताना पूर्ण तरीके से ठीक करनी की आप कोशिस करें। इस से इस्तिती में जल्द ही सुधार आ जाएगा। साथ साथ आप किसी पर विश्वास करने से पहले सभी पहलूओं पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें। आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं। दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाप भी सिर्फ समय की बरवादी ही कराएगा। दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हाथ में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है। अपनी वानी और जिद्धी स्वभाव को नियंत रुत रखें। मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फहमी आज उत्पन हो सकती है। आपके प्रती दोंदी आपके बारे में आज कुछ अपवा फैलाने की कोशिस कर सकते हैं। जिसकी वज़े से पडोसियों दोस्तों के साथ संबंद खराब हो सकते हैं। किसी भी परिस्तितियों को सांतिपूर्ण तरीके से समझाएं। गुस्सा करना समस्याओं को और बढ़ाएगा। इसलिए अपने गुस्से पर थोड़ा सैयम रखें। साथ ही साथ दोस्तों कोई भी कार्य करने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार करना आती आवशक हैं। कोई बाहरी वेक्ति जलन की भावना से आपके उपर बदनामी या आरोप की इस्तिति उत्पन कर सकता हैं। साफधान रहीं। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं। दोस्तों आज के दिन आपका जीवन साथी आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिस से आपके रिष्टे में शकारतमक बदलाग आएंगी। आपके प्रेम जीवन में चली आ रही समस्याएं खुद पे खुद अज समाप्त हो जाएंगी। जह दोस्तों जीवन साथी का सकारतमक सयोग आपको आत्म बल और आत्म विश्वास प्रदान करेगा। आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी। बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प्रसनता पूर्ण घर में वाता वरन रहेगा। प्रेम संबंदों में भी और अधिक गंभीर ताएगी। वैवाई की संबंद ठीक रहेंगे। परिवारिक माहौल खुसनमा रहेगा। किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुखद यादें ताज आँगी। दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है। इस दिन का आपको अवस्य ही लाब उठाना चाहिए। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तों कारेच्छित्र में आपकी निगरानी अती आवश्चक हैं क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाई से महत्पपून ओर्डर आपके हाथ से निकल सकते हैं। नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी धहरे बनाकर रखना आवश्चक हैं क्योंकि उनके ओपर काम का अधिक बोज रहेगा। किसी भी प्रकार के एनेतिक कारे को करने से बचें क्योंकि इसका दुस्प्रिभाब आपके मान सम्मान पर पढ़ सकता है। साथ साथ किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप ना करें तो आपके लिए बहतर रहेगा। दोस्तो साथ साथ कारे छित्र में चली आ रही किसी भी प्रकार के दिक्कत को भी सांती पूर तरीके से सुल्जानी की आपको आवशकता है। दोस्तों की गुस्से और आवेस में आने से परिष्टितियां और बिगड सकती हैं। अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक इस्तिती सामान्य बना कर रखें। दोस्तों साथी साथ आज का दिन मारकेटिंग सम्मदित कार रहें और बाहरी गति विडियों में व्यतित होगा नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी अपना टारगेट पूरा होने से प्रमोशन मिल सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं। स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपए क्या है दोस्तो आज आप इस नान आदी से निर्वत्र होने के माद एक नारियल शवा मीटर पीले वस्तर में लपेट कर एक जोड़ा जनेऊ शवा पाउ मिश्टान के साथ आस पास के किसी भी विश्नु मंद किते हुए चड़ा दें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्रहरी विश्नु जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प पश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद